क्या समय से पहले लोगसभाद चुनाओं हो सकते हैं? आशंका नितीश कुमार ने जताई है, अदिकारियों को नुरदेश दिया और कहा कि जल्दी जल्दी काम निप्टाले लोगसभाद चुनाओं समय से पहले हो सकता है. मेरे साथ इस वक्त बीजेपी से सुशील कुमार मुझूद है बात्चित करने के लिए कैसे देखते हैं आप इस बयान को? ने देखे उनका इशारा विधान सभाद चुनाओं की हो रहा है? तो नितीश कुमार चाहते हैं कि विधान सभा का चुनाओं लोगसभा के साथ करा दिया जाए है. तो उनको पता है कि 2024 के बाद उन लोगसभा के साथ करा दिया जाए. ता सले बीजेपी की भी सारे विधायकों को त्यार रहनना चाहिए. कि नितीश कुمार जब बोलते है तो बोलते कुछ है करते कुछ है. इशारा है लोगसभा और वास्तिविक्ता है विधान सभा तो इसलिए लोगों को विधान सभा के त्याराना चाहिए हो सकता है कि नितिश कुमार लोग सभा के साथ विधान सभा चुना भी करा दे लेकिन 23 जून को पतना में बैठक होने वाली है तमाम अलग अलग राज्यों के बड़े नेता बड़े प्लाट्फॉर्म पर जो बड़ा चेहरा है देश की राजनीति में वो सभी पहुँचेंगे और उससे पहले नितिश कुमार का ये बयान आपको लगता है कि तैयारियां जो है वो विपक्ष जादा बड़े अस्तर पर कर रहा है देखिये तो इस विपक्षी एकता कि बैठक पर ग्रहन तो पले ही लग गया अब शकुन तो पले ही हो गया बहले तेरह तारीक की बैठक का डेट तैय हुआ और वो डेट जो तैय हुआ तो खरके साब और रावल ग तारीक भी नाम बता दीजे सारे वही लोग हैं जो पहले से बीजेपी के विरुद में लेकिन सबसे महत्व की बात है कि अमर उब्दल्ला का ब्यान आया है दो दिन पूर्व कि वो बैठक में शामिल नहीं होंगे उन्होंने सवाल उठाय कि तीन सो सतर का समर्थन करने वाल बिहार के दोरे पर मिलने के लिए नितीजी से कहां वो आ रहे है एच्ट्री कुमार स्वामी के पिता जी देव गोडा साब से मिलने गए थे ललन सिंग कहा रहे हैं वो लो और क्या नितीज कुमार तेईस के पूर्व बंगाल के अंदर जो हिंसा हो रही है कॉंग्रेस पिए से लग हो गया और जिमने अप्शकून की बात करता हूँ तो पहले तो तेरह तारीकी डिट टल गई और ठीक अब बैठाक के साथ दिन आरदिन पूर एक महत्पुन निता गड़बंदन से अलग हो जाते हैं नितीज कुमार से अलग हो जाते हैं तो नितीज कुमार नितिस कुमार जो 115 से घटे घटे 44 पर पहुँच गए वो आईजन कर रहे हैं तो वो लोग आईजन करें जो राजनीती के हासी पर खड़े हैं जिनकी राजनीती में आप कोई हैसेत नहीं मची वो ट्रांसफर करने की छमता नहीं मची और देखें नितिस कुमार का हाल वही हो अगर मांजी पिता पुत्र दोनों बीजेपी के साथ आना चाहते तो क्या बीजेपी स्वागत करें इसका जवाब तो केंदरी नितिव तो दे सकता है यह स्टेट लेवल का मुद्दा नहीं है उन्होंने अभी तो कोई इस इच्छा जाहिर नहीं की है और ऐलाइंसे के बा जिस तरह बयान दिया गया कि छोटी छोटी दुकाने चलाने से बेतरे की मर्ज किया जाए जिसके बाद ये फैसला लिया संतोश सुमन ने उन्होंने भी विनियू से भी कहा था कि हम पर दबाब बनाया जा रहा था पार्टी में भी लैका इस बयान को कैसे देखते आपको जदियू की दुकान कितनी बड़ी है चवाली से विधाकों की तो पार्टी है तो उनकी तो खुद दुकान इतनी छोटी है तो छोटी दुकान वाला और दुसरे को करें कि आपके दुकान छोटी है तो आपके दुकान कितनी बड़ी है और अगले चवाली से घटकर आप च तो जिन पार्टियों कोई भौश्य नहीं है जो हासिय पर हैं वो लोग आजन कर रहे हैं विपक्षी एक तागी बैठक मुला रहे हैं तब ही देखिए तहीं से आते हैं और कितने लोग आते हैं कितने लोग नहीं आते हैं लेकिन एक भी नया नाम नहीं जुड़ा है यह वही ज़निति में करा है कि अब लोगों को पता है कि जदियू का कोई भावश्टे नहीं है न उनकी पार्टी का पार्टी को को आगे चलाने वाला तो नितिशकंपार को कोई भावश्टा है न स्वारी थोड़ी करता है समukt लोग देख रहे हैं कि आप यह ढूबता बाद सूरज नहीं है किि अप यह ढूबता बाद सूरज नहीं है उसलिए देखे जनता दल्यू का तो ना नितिश कुमार का कोई भवश्ये बचा ना उनकी पार्टी का कोई भवश्ये बचा है बहुत शुक्रिया बाचित कने के लिए डूबता हुआ सूरज है जेडियू और नितीश कुमार जाहिर से बात है कोई उनके साथ नहीं रहेगा लेकिन जिस तरह 23 को माहा गठबंदन कह लीजे या तमाम बड़े राज्यों के नेताओं की जो बैठक है उससे पहले नितीश कुमार की पार्टी अब धीरे धीरे खात्मे की और है कुछ ऐसा ही बयान अपने सयोगी मनीश उन्याल के साथ नहीं दिश्री की भी पनियों से लिए